कविता के सम्मन में कहा जाता है कि ये कवी के हिर्दे से सहजी बहकर निकलती है और जहां इसे पहुचना चाहिए वहां का रास्ता भी खुद ही बना लेती है हिर्दे से हिर्दे का समवाध है कविता युवा कभी सुदर्शन व्यास के हिर्दे से भी कुछ कविताएं ऐसे ही अनायस बहकर निकली है जिनका संग्रा सुन रही होना तुम के रूप में हमारे सम्मुक है नश्कार मित्रों आपका सब का स्वागत है आज हम युवा कभी सुदर्शन व्यास की काविशंगरे सुन रही होना तुमकी चर्चा करेंगे आपसे आग रहे हैं कि चैनल अपना वीडियो बार को सब्सक्राइब कर लिजे और हमारा उस्सा बढ़ाईए सुदर्शन व्यास के संगरे की किसी भी कविता को आप उठा लीजिये आपको अनुभूती हो जाएगी कि कभी के सब्दों में जो नमी है कोमल ऐसास है जो आग्रे है विश्वास है वह सब अनायास है उनकी भावनाओं में कुछ भी बनावटी नहीं है एक भी पंक्ती प्रत ने दी कविता सुन रही होना तुमको ही लीजिये जिसमें प्रेमी विच्वाव को एक सुकद अहसास देना चाहता है वह आग्रे पूर्वक अपनी प्रेमिका से कह रहा है सुनो ना जिस हिर्दय ने तुम्हें प्रेम किया उसका कभी उपहास मत करना इसी कविता में अपन सुन्दर भावपूर्ण निवेदन है आज की पीडी के लिए जरूरी सीख है यह कविता जिन के लिए प्रेम विचो हसी का खेल हो गया है इसी प्रकार की सीख उनकी और कविताओं में भी दिखाई परती है इसी सीर्षक से एक और कविता सुदर्शन लिखते हैं उसमें कहते हैं सुनो ना मैं प्रेम करता हो तुमसे और ऐसा नहीं है कि जो तुम नहीं मिलोगे तो मैं प्रेम करना छोड़ दूँगा यहीं प्रेम की व्यक्ति है जिसमें पाने क्या पेक्षा और खोने का डर नहीं बस प्रेम में होने का आनंद है कविताओं प्रेम पर किंद्रत हैं निसंदे कहे अनकहे प्रेम को समर्पित भी हैं, लेकिन सामाजिक जीवन की दिशा का बोध भी उनमें दिखाई पड़ता है, उनकी कविताओं का प्रेम, फिल्म कभीर सिंग के नायक के प्रेम की तरह अमर यादित नहीं है, उनकी कविताओं का प्रेम जीवन सिखाता है, इस प्राप्त जीवन को अंदेकार में धकिलने के लिए प्रेरित नहीं करता। सबसे सुन्दर बात जो सुदर्शन की कविताओं में दिखाई परती हुआ है एक दूसरी का सम्मान। सुदर्शन की कविताओं में आप रिस्तों की गरमाहाट को सहज अनुभव कर सकते हैं। सुन रही हो ना तुम सीषक से ऐसा लगता है कि एक प्रेमी अपने प्रेमिका को अपने मन की बास सुनाना चाहता है। परंतु सत्त यह है कि कभी ने इस्तरी के हिर्दय की बेवस्ता अपेक्षा और आग्रे की वो समाज का ध्यान खिशने का प्रेयास किया है। एक कविता के आर्थनात को थोड़ा सुनने की मालसिकता से सुना जाए तो वह हमारी मालसिकता के कुरूग चहरे को देखाती है। वह कविता बड़े उमर की कौारी लड़की है यह हमारे उन प् प्रेम को देखें और खुद को देखें। सुदरसन की कविताओं से होकर जब हम गुजरते हैं तो आएस्ता आएस्ता यह बाद ध्यान में आती चली जाती है क्यों उनकी कविताएं पहार से निकली किसी नदी की तरह कुछ दूर तक सरपड भागते देखती हैं लेकिन प्रेम के लिए परिपक्ता चाहिए जब आपके पास वरिष्टों सा अनवव हो तब आप प्रेम कर सकते हैं सही भी है हम देखते भी है कि अब परिपक्त की हुआ जब प्रेम करते हैं तब कई बार उसकी कितने भयाव बढ़नाम हमारे सामने आते हैं इसी प्रकार एक कवि कोईताओं की sportli में इंतजार भी है shayal प्रेम का और अनकळीव क्वाइस भी सब्सब्सब्स अपतित होता है कि कभी ने अपने संघ्रह में खुलकर बात दिल की किया मनद्गी बात कई है अपनी कविताओं से भी बारवार प्रेम का संदेज देने का जतन कर रहे हैं कह रहे हैं जिन्दगी और तुमारा प्रेम हमारा एक पवितर रिस्ता है अपने काभि संगरा सुन रही होना तुमके आखिर में कभी सुदर्शन बात उन दिनों की कहते हुए हर किसी उसके जीवन के प्रेम और उसकी कोमल एहसास की यादें याद दिला ही देते हैं विश्वास है कि सुदर्शन का ये काभि संगरा पाठकों का प्रेम प्राप करेगा इस चर्चा को यहीं इबराम देते हैं पुस्तक चर्चा के एगल एंक में आपसे मिलेंगे किसी और पुस्तक के साथ जय भरत